बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो इन्वेस्टिंग तो ज़बरदस्त करते हैं, लेकिन ट्रेडिंग में बढ़िया नहीं कमा पाते। वहीं कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ट्रेडिंग में तो बहुत बढ़िया होते हैं, लेकिन इन्वेस्टिंग में उन्हें नुकसान हो जाता है। और उसकी वजह ये है कि इन्वेस्टिंग और ट्रेडिंग में अलग-अलग माइंडसेट चाहिए होता है। और कई बार लोग इसी में कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये स्टॉक जो है मैंने इन्वेस्ट करने के लिए लिया है या ट्रेड करने के लिए। ट्रेड कर रहे हैं तो हमें एक्टिव रहना होगा, बिल्कुल भी लॉस का मुंह नहीं देखना है। और अगर इन्वेस्ट कर रहे हैं तो पेशेंस रखनी होगी, क्योंकि स्टॉक जो है वो ऊपर नीचे होकर ही चलता है। रूल्स को दोनों में ही पूरी तरह से फॉलो करना है। अब मैं इन्वेस्टिंग का जो सिस्टम आपको बताने वाला हूँ उसे ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि यही क्रक्स है पूरे मॉडल का। आपको कैश फ्लो का हिसाब करना है कि कितना पैसा अभी है मेरे पास और कितना फ्यूचर में आएगा, या कितना पैसा आ सकता है, या फिर कितना मैं और फ्यूचर में जोड़ सकता हूँ। आपके पास आज पैसा कम है, ये कोई वजह नहीं है इन्वेस्ट ना करने की। इन्वेस्ट कर रहे हैं तो पैसा आपको डालते रहना पड़ेगा। ये मत सोचिए कि मेरे पास बहुत कम पूंजी है, इसमें क्या ही इन्वेस्ट करेंगे, इसमें क्या ही बनेगा। ये मत सोचिए, छोटा-छोटा पैसा डालते रहिए, इन्वेस्ट करते रहिए। बहुत सारा पैसा ना कई बार हमारा अटका हुआ होता है, तो मैं एक बार सजेस्ट करता हूँ कि आप अपने फाइनेंशियल पोर्टफोलियो को रिविजिट करें, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि हमने कुछ एल आई सी लिया होता है, कोई ई एल एस एस में हमने लगा रखा होता है, एफ डी करवा रखी होती है, या कभी-कभी पैसा हमारे बैंक में ही पड़ा रहता है जहां कोई खास इंटरेस्ट नहीं मिल रहा होता, किसी म्यूचुअल फंड में लगा रखा है, म्यूचुअल फंड में अटका पड़ा है हमारा पैसा। तो आपको क्या करना है, आपको देखना है कि कितना कैश है जो मैं अभी डिप्लॉय कर सकता हूँ, कितना ऐसे एसेट्स हैं जो लो परफॉर्मिंग है, अंडर परफॉर्म कर रहे हैं, उनसे बाहर आइए, उनको, उनको रीपर्पस कीजिए। हम ऐसे थोड़ी कि पैसे को खर्च कर रहे हैं, उस पैसे को stockmarket में डालना है। इसके अलावा आपको ये सोचना है कि मैं सेव कितना कर सकता हूँ, तो जो पैसे आप आगे सेव करेंगे उसको भी इन्वेस्टिंग में डेडिकेट करना है। तो मेन चीज़ क्या है, इस पर ध्यान रखिए कि आपको ट्रेडिंग एंड इन्वेस्टमेंट के अकाउंट हमेशा अलग-अलग मेंटेन करने हैं। बहुत सारे लोग हैं जो मिक्सअप कर देते हैं, एक ही जगह पर ट्रेडिंग और इन्वेस्टिंग दोनों कर रहे होते हैं, वो भी एक ही खाते से, और उसमें कोई ना कोई कंफ्यूजन, कोई ना कोई गलती हो ही जाती है। देखिए, कभी क्या है, ट्रेडिंग का लॉस आ रहा होता है और आप सोचते हैं कि चलो इसमें प्रॉफिट आ रहा है, इस शेयर में से हम इसे को बेचकर इसका प्रॉफिट जो है कवर कर लेते हैं अपने ट्रेडिंग के लॉस से। तो जिस शेयर को आपने बरसों रखना था, चार्ट भी अच्छा था, बेचने की कोई वजह नहीं थी, वो छोटे से किसी ट्रेडिंग के लॉस के लिए उसको कवर करने के चक्कर में बिक जाएगा। तो इसीलिए इन्वेस्टिंग और ट्रेडिंग को आपको हमेशा अलग-अलग खातों में अलग-अलग ब्रोकर्स के यहाँ पर खोल कर करना है।
मैं अपना एग्जांपल दूं तो मैं ट्रेडिंग जो है ना अपस्टॉक्स के प्लेटफॉर्म को यूज़ करके करता हूं, क्योंकि वहाँ पर मुझे ऑप्शन स्ट्रेटजी फीचर का जो है और भी काफ़ी सारे फीचर जो हैं वो मिल जाते हैं। और इन्वेस्टमेंट मैं एंजल वन के साथ करता हूँ, क्योंकि वहाँ पे मुझे क्यों ज़्यादा ट्रेड तो करना नहीं होता, सो इसलिए मुझे एंजल वन का डीमेट अकाउंट जो है वो अच्छा लगता है। और दोनों के लिंक जो है आप लोगों को ना नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। सो अगर आप भी इन्वेस्टिंग और ट्रेडिंग को अभी तक एक अकाउंट में करते हैं तो मेरी मानिए और अपना दूसरा डीमेट अकाउंट जो है आज ही ओपन करें। और कहाँ से ओपन करें, नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर क्लिक करके आज ही अपना डीमेट अकाउंट ओपन करें और हमारे इस नेक पर्पस को आप सपोर्ट भी कर सकते हैं। सो आप भी दो जगह पर खाता खोलकर अपने पैसे को जो है डिवाइड करके रखें। जो इन्वेस्टमेंट का हमारा पोर्टफोलियो है उसमें टाइम टू टाइम बेसिस पर और पैसा डिवोट करते जाना है।